Guys guys Saint Stephen College में पार्ट टाइम फॉरेन लैंग्वेज के एडमिशन स्टार्ट हो गए certificate diploma and advance diploma ठीक है? इंस्ट्रक्शन मैं बता देता हूँ सर्टिफिकेट की एडवांस डिप्लोमा की और डिप्लोमा की, ठीक है? सबसे पहले आप देखो डायरेक्टली डिप्लोमा नहीं कर सकते और ना ही एडवांस डिप्लोमा कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट करना पड़ता है, तभी उसके बाद आप डिप्लोमा के लिए एलिजिबल होते हो, ठीक है? सर्टिफिकेट आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, जब ही आप क्या नाम है सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर पाओगे। डिप्लोमा के लिए आपको उसी रेस्पेक्टिव लैंग्वेज में सर्टिफिकेट करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल Spanish में अगर आपने सर्टिफिकेट कोर्स करा है तो Spanish में ही आप लोग डिप्लोमा कर पाओगे, ठीक है। और एडवांस डिप्लोमा के लिए आपको उसी कोर्स यानी उसी रेस्पेक्टिव लैंग्वेज यानी Spanish को आप डिप्लोमा भी आपका Spanish कोर्स में होना चाहिए जब भी आप एडवांस डिप्लोमा के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब मैं पहले यहाँ पे बता देता हूँ आप लोगों को प्रोस्पेक्टस, ठीक है, सर्टिफिकेट कोर्स का, इसके बाद मैं अदर कोर्स का भी बता दूंगा। यहाँ पे कौन कौन सी लैंग्वेज ऑफर है, यहाँ पे देखो French, German, Spanish, Chinese, Japanese, Arabic, Persian, Urdu. यानी यहाँ पे देखो तीन लैंग्वेज, ये तीन दो पाँच छः सात आठ लैंग्वेज है यहाँ total, French, German, Spanish, Chinese, Japanese, Arabic, Persian and Urdu, ठीक है। फीस स्ट्रक्चर में मैं बता देता हूँ अभी आपको। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है स्टूडेंट जो भी है आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। आपको सबसे पहले फॉर्म फिल करना है और मैं नीचे आ जाता हूँ। यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसीजर कैसा है, यहाँ पे देखो admission will be fully online and the form will be available only college website. देखो अभी आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो भी मैं बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे अप्लाई करना है आपको। देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है application applicant are to pay a registration fees जो है आपकी पाँच सौ रुपये है। दोबारा से सुन लो, आपकी जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये है अगर आप सेंट Stephen College में अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। At the time of submitting online application, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की फ़ीस बताइए, कोर्स फ़ीस अभी आपको सबमिट नहीं करनी है। कोर्स फ़ीस जब आपको सबमिट करनी पड़ती है जब कट ऑफ आती है, ठीक है। They are also required to upload, देखो यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड अभी मैं बता दूंगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है आपका, यहाँ पे आप देखो fifty five percent above in English in twelfth standard और इक्विवेलेंट, ठीक है। आपको फिफ्टी फाइव परसेंट अबव चाहिए ट्वेल्थ में इंग्लिश सब्जेक्ट में, ये याद रखो इंग्लिश में आपके फिफ्टी फाइव प्लस होने चाहिए जब भी आप एलिजिबल हो। और admission will be the basis of the merit पर आपका एडमिशन होगा, ठीक है। और marks obtained for plus two and English language, ठीक है। यहाँ पे देखो तीन होती है, तीन मतलब यहाँ पे तीन elective one language, best four का कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन आपको इंग्लिश जोड़ना कंपलसरी है और इंग्लिश में आपके फिफ्टी फाइव परसेंट से अबव मार्क्स होने चाहिए जब भी आप अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। अब मैं बात कर देता हूँ कैलेंडर की। यहाँ पे देखो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके अभी फॉर्म स्टार्ट हुए हैं आज से पच्चीस तारीख से पंद्रह सितंबर, दोबारा सुन लो पंद्रह सितंबर दो हज़ार बाईस तक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
लास्ट डेट आपकी है पंद्रह सितंबर, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। फर्स्ट डेट कब है आपकी, सत्रह सितम-, सत्रह सितंबर, यानी दो दिन बाद आपकी एडमिशन की लिस्ट आ जाएगी, सेकंड लिस्ट आ जाएगी, थर्ड लिस्ट आएगी आपकी छब्बीस तारीख को, ठीक है। और time period to deposit course fee within three days of the notification. हाँ, यहाँ पे देखो इनका कहने का मतलब है, मान लो फॉर एग्जांपल आपने पंद्रह सितंबर से पहले रजिस्ट्रेशन कर दिया, फर्स्ट लिस्ट जब आती है, फर्स्ट कट ऑफ आती है सत्रह तारीख को, और आपका एडमिशन में नाम आ जाता है कि आप एलिजिबल हो, तो आपको कोर्स की फ़ीस सबमिट करनी पड़ेगी विद इन थ्री डेज़, ठीक है। तीन दिन के अंदर आपको सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है। फोर अभी यहाँ मैं गाइस कोर्स की ड्यूरेशन बता देता हूँ कि कोर्स की ड्यूरेशन क्या है, ठीक है। देखो कोर्स की ड्यूरेशन यहाँ पे आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ, the class will begin from first week October, यानी आपकी क्लासेस अक्टूबर की फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएंगी और अप्रैल मई तक आपकी क्लासेस चलेंगी, क्योंकि मई जून में आप लोगों के पेपर होते हैं, ठीक है। तो जब ही आप लोगों की क्लास ऑफ हो जाएंगी यहाँ पे, और classes will be held according the university calendar, ठीक है। लैंग्वेज कोर्स are part time course, student enrolled this course will not be regular student of the college, ठीक है गाइज। और they are not entitled the library फे। हाँ, अगर आप एडमिशन लेते हो तो यहाँ पे देखो आपको लाइब्रेरी यूज़ करने को नहीं मिलेगी, हॉस्टल नहीं मिलेगा। आप सोचे कि मुझे हॉस्टल मिल रहा हो। For any other facilities open regular student of this college, जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, आप सोचे कि मैं यहाँ का रेगुलर स्टूडेंट बन जाऊँगा, पार्ट टाइम फॉरेन लैंग्वेज जो उन्हें मिलती है फैसिलिटी वो आपको नहीं मिलेगी, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। Those those admitted have to sign undertaking to the effect, ठीक है। अब ये सब आप पढ़ लेना, बाकी मैं आपको जो मेन चीज़ है वो मैं बता देता हूँ। कोर्स की फ़ीस कितनी है, देखो हर कोर्स की अलग-अलग फ़ीस है। आप चाइनीज़ और Japanese लैंग्वेज करना चाह रहे हो तो सत्रह हज़ार रुपये आपकी फ़ीस है। Arabic, Urdu, Persian, दोबारा से सुन लो, चाइनीज़ Japanese के लिए सत्रह हज़ार रुपये फ़ीस है। Arabic, Urdu, Persian करना चाह रहे हो तो आठ हज़ार पाँच सौ रुपये फ़ीस है। और अगर आप संस्कृत भी करना चाह रहे हो तो छः हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस है, वो भी इंडियन स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप फॉरेन स्टूडेंट हो तो पंद्रह हज़ार रुपये फ़ीस है, ठीक है। ऑल अदर लैंग्वेज यानी Spanish, French, ये सब जो है आपकी लैंग्वेज, वो बीस हज़ार पाँच सौ आपकी कोर्स की फ़ीस है, वो भी वीक डे बेसिस। वीक डे का मतलब यहाँ पे क्या है, जैसे मंडे, ट्यूसडे हो गई, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, जैसे हफ्ते में तीन तीन दिन क्लासेस लगेंगी, ठीक है। आपको अभी नीचे टाइम भी दे रखा है इन्होंने। उन अगर आप मंडे से लेकर फ्राइडे के बीच में अप्लाई करना चाह, मतलब इन बीच में आप पढ़ना चाह रहे हो वीक डे में, तो आपकी फ़ीस जो है वो बीस हज़ार पाँच सौ रहेगी। अदरवाइज़ अगर आप सेट संडे वाले दिन पढ़ना चाह रहे हो, सैटरडे संडे वीकेंड वाले दिन, तो आपकी जो फ़ीस है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ, बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी, ठीक है। यानी भी आपकी दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट आपको देनी पड़ेगी अगर आप सैटरडे संडे की क्लास लोगे, ठीक है। The course fee can be submitted by log in the portal, ठीक है। अभी आपको कैसे करना है मैं बता देता हूँ, ठीक है।
और यहाँ the candidate admitting have a print out the online application form along with a self attested copy of plus two marksheet for verification whenever the college reopen, ठीक है। जब कॉलेज अगर खुलेगा आप लोगों के लिए तो आपको मार्कशीट देनी पड़ेगी ट्वेल्थ की और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। अभी मैं ये सब आप पढ़ लेना, यहाँ पे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। हाँ, admission to this course is also open to regular student of Saint Stephen College, they will get ten percent fee concession. ये सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट है। If you are a if you are a student of Saint Stephen College आपको टेन परसेंट कंसेशन मिलेगा, ठीक है। अगर आप डी यू के हो तो आपको कोई कंसेशन नहीं मिलेगा, अदरवाइज़ आप डी यू के नहीं हो, अदर कॉलेज के हो तो भी आपको कंसेशन नहीं मिलेगा। यहाँ देखो लिखा भी है। और हाँ एक चीज़ और देखो, fee once paid is non refundable under any circumstances, ठीक है। यहाँ पे आपकी फ़ी वापस नहीं होगी। Transfer from one certificate course to another, ठीक है, from one language to another, from one section to another after submission is not permitted. For example यहाँ इनका कहने का मतलब ये है, मैंने Spanish में एक, एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, Spanish में मैंने एडमिशन लिया तो मैं एडमिशन के बाद French लैंग्वेज में एडमिशन नहीं ले सकता, और ठीक है, और आपको एडमिशन किसी एक ही लैंग्वेज में लेना पड़ेगा, ठीक है। आप ट्रांसफ़र भी नहीं करवा सकते कोर्स अपना बाद में। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, please note the timing carefully, cut off will be batch specific application, देखो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। अब क्लास की टाइमिंग देख लो, जो मैंने बताया था वीक डे और वीकेंड वाले दिन। यहाँ पे देखो वीकेंड के लिए देखो वीक डे अगर आप मंडे वेडनेसडे फ्राइडे की क्लास लेते हो Spanish की तो नौ से ग्यारह बजे तक आपकी Spanish की क्लास लगेगी। मंडे वेडनेसडे फ्राइडे की क्लास लोगे तो चार से छः पी एम लगेगी। ये वीक डे है, यानी यहाँ पे आपको बीस हज़ार पाँच सौ पेमेंट करनी पड़ेगी। वीकेंड यानी सैटरडे संडे लोगे तो दो हज़ार एक्स्ट्रा पेमेंट यानी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये सबमिट करनी पड़ेगी। इसका रीज़न क्या है, देखो काफ़ी जो बच्चे होते हैं डी यू के होते हैं या कोई जॉब कर रहा हो या कोई कुछ भी कर रहा हो तो सैटरडे संडे आदमी फ्री रहता है, ठीक है। और डी यू की क्लासेस भी सैटरडे संडे ऑफ रहती हैं मैक्सिमम कॉलेज की, ठीक है। कुछ कॉलेज की नहीं रहती लेकिन मैक्सिमम कॉलेज की रहती हैं छुट्टी सैटरडे संडे, ठीक है। अगर आप वीकेंड का लोगे तो आपको फ़ीस दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करनी पड़ेगी। यहाँ पे साफ तौर पे लिखा हुआ है, आपको चूज़ करने का ऑप्शन भी आ जाएगा अभी। French के लिए भी आप देख सकते हो, French की अगर ले रहे हो तो ग्यारह से एक बजे तक क्लासेस लगेंगी, Monday Wednesday Friday. Monday Wednesday Friday अगर आप लेना चाह रहे हो French की तो चार से छः पी एम लगेगी, ठीक है। अगर दोनों टाइमिंग अलग अलग है, उसी दिन है, टाइमिंग अलग अलग है, तो कौन सी टाइमिंग आपको सूटेबल है तो वो ये मॉर्निंग जो इवनिंग का कॉलेज है जिनका रेगुलर का, तो वो मॉर्निंग शिफ्ट में आ सकते हैं पढ़ने, और जिनका मॉर्निंग शिफ्ट का कॉलेज होता है वो इवनिंग में पढ़ सकते हैं। वीकेंड की आपको यहाँ दे दे रखे है, सैटरडे तीन से छः तक है, संडे वाले दिन तीन से बारह। अब यहाँ आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। ये देखो मैंने आपको स्क्रीनशॉट ले लो, यहाँ पे German का भी ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। बाकी Chainese और Japanese की क्लासेस जो हैं आपकी मंडे वेडनेसडे फ्राइडे को लगेगी चार से छः एम पी एम तक। यहाँ पे कोई सैटरडे संडे रूल नहीं है, वीकेंड का कोई रूल नहीं है। Urdu की क्लासेस आपकी थर्सडे और सैटरडे को लगेगी तीन से साढ़े चार बजे तक। Persian की आपकी लगेगी क्लासेस मंडे वेडनेसडे फ्राइडे तीन से साढ़े चार पी एम तक, यानी डेढ़ घंटे। मंडे वेडनेसडे फ्राइडे Arabic की क्लास लगेगी तीन से साढ़े, यानी डेढ़ घंटा। वेडनेसडे फ्राइडे को लगेगी दो से चार पी एम, दो घंटा संस्कृत की क्लासेस। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। अब ये तो मैंने बता दिया। अब यहाँ पे हमें देखना कैसे है, यहाँ जब आप होम पर आओगे तो ये सब मैं कहाँ से पढ़ रहा हूँ, देखो ये सेंट स्टीफन की कॉलेज की वेबसाइट मैंने आपको दे रखी है, ठीक है। अब ये आप जब आओगे वेबसाइट पे तो ऐसा शो होगा। नोटिफिकेशन यहाँ पे आप साइड में देखोगे C F L admission two thousand twenty two twenty three लिखा होगा। इस पर जब आप क्लिक करोगे देन आपसे यहाँ पूछेगा आप किस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, एडवांस डिप्लोमा। तो यहाँ सर्टिफिकेट पर आप क्लिक करना, आपको प्रोस्पेक्टस प्लस अप्लाई करने का लिंक भी मिल जाएगा। मैं डिप्लोमा के लिए भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। डिप्लोमा के लिए आपकी देखो कितनी language, French, German, Spanish, Chinese, Japanese, Arabic, Persian, Urdu, Sanskrit, ये इतनी लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, जो कॉलेज करवा रहा है Saint Stephen college. Last date apply करने की वही है सेम रूल। लेकिन एक चीज़ एप्लीकेशन प्रोसीजर क्या है इसमें, admission will be fulfil fully online, आपको ऑनलाइन एडमिशन होगा and form will be available on the college website का भी मैं बता दूंगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे देखो, पाँच सौ रुपये आपकी रजिस्ट्रेशन की फ़ीस है और दे आर आल्सो अपलोड. देखो हाँ, जो सबसे मेन चीज़ है एडमिशन टू German, अगर आप German, French, Spanish लैंग्वेज करना चाह रहे हो तो इंट्रेंस टेस्ट होगा आपका। यहाँ पे लिखा हुआ है certificate in the relevant language from the Saint Stephen College Delhi University, certificate in required language from institution and other than Saint Stephen D U are eligible to appear for the test. यहाँ पे कहने का मतलब ये है आपका मेरिट में एडमिशन नहीं होगा, डिप्लोमा कोर्स में आपका इंट्रेंस होगा। इंट्रेंस उसी का होगा जिसने सर्टिफिकेट उसी रेस्पेक्टिव लैंग्वेज में कर रखा है। रजिस्ट्रेशन की फ़ीस पाँच सौ रुपये है, ठीक है। Admission to Chinese, Japanese, Arabic, Persian and Urdu, इनके कोई इंट्रेंस नहीं होंगे, ठीक है। Only student who have a certificate from Delhi University in the relevant language can apply this course. एक चीज़ और याद रख लो, अगर आपने DU के किसी भी कॉलेज से Chinese, Japanese, Arabic, Persian and Urdu language कर रखे हैं तो आप एंटर और सॉरी डिप्लोमा कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो और उसी रेस्पेक्टिव लैंग्वेज में आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। कहने का मतलब ये है इनका। रजिस्ट्रेशन की फ़ीस पाँच सौ रुपये है, ठीक है। लास्ट डेट अप्लाई करने की पंद्रह सितंबर है, लिखा हुआ है। बाईस सितंबर को आपकी कट ऑफ आ जाए। इंट्रेंस टेस्ट देखो आपका जो होगा वो अट्ठारह सितंबर को होगा। फर्स्ट लिस्ट आपकी बाईस सितंबर को, यानी चार दिन बाद जब आपका टेस्ट हो जाएगा इंट्रेंस टेस्ट, तब आपका लिस्ट आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है फॉर इंक्वायरीज, देखो आप वही है डिटेल जो बता रखी, कोई क्वेरी हो तो कॉलेज जाके पता कर सकते हो। ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स यहाँ लिखा हुआ है, आपकी क्लासेज अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगी फर्स्ट वीक से, अप्रोक्स बता रखा है यहाँ पे। अप्रैल मई तक आपकी क्लासेज ऑफ हो जाएंगी, यानी इतना ही ड्यूरेशन रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने देखो लिख रखा है द देखो कोर्स की जो फीस है वो only registration will be allow, ठीक है, पेमेंट होगी आपकी ऑनलाइन। Arabic, Persian, Urdu के लिए आठ हज़ार पाँच सौ है। फॉरेन स्टूडेंट अगर हो आप तो पंद्रह हज़ार रुपये है, ठीक है। संस्कृत की सात हज़ार पाँच सौ रुपये अगर if you are a Indian student, और if you are a foreign student you can pay fifteen thousand, ठीक है। और Chinese एंड Japanese courses की जो फ़ीस है वो सेवनटीन थाउजेंड है, चाहे आप कुछ कोई भी हो, ठीक है। All other language Spanish, French, German के लिए बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये फ़ीस है यहाँ पे डिप्लोमा कोर्सेज़ के लिए, ठीक है। यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो। यहाँ पे क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। French की क्लासेस यहाँ सैटरडे संडे को लग सैटरडे को और संडे को लगती है तीन से छः पी एम और संडे को नौ से बारह पी एम तक, ठीक है। German की class Thursday and Saturday, Thursday और ट्यूसडे को लगती है एक से चार पी एम तक। वीकेंड में इतनी लगती हैं। आप कोई सा टाइम टेबल चुन सकते हो, ये लिखा हुआ वेबसाइट पे। अप्लाई करने के लिए यहाँ अप्लाई now को क्लिक आता है, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैं बैक आ जाता हूँ। एडवांस डिप्लोमा के लिए भी मैं पढ़ लेता हूँ डिटेल। गाइज आप स्किप कर सकते हो वीडियो अगर आपका एडवांस डिप्लोमा के लिए नहीं जाना, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे देखो अगर आप एडवांस डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो आपके लिए फ़ीस है क्या नाम है पाँच सौ रुपये। और admission to German, French, Spanish is only through entrance test होगा आपका, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है। Chinese, Japanese के लिए यहाँ पे कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं है अगर आप ड्यू से हो, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप लोग पढ़ लेना। कोर्स की फ़ीस यहाँ पे आपको बता, एंट्रेंस टेस्ट आपका अट्ठारह सितंबर होगा, वही है जो डिप्लोमा के लिए था, ठीक है। फ़ीस आप देख लेना यहाँ पे, देखो फ़ीस आठ हज़ार पाँच सौ है modern Arabic and Persian language के लिए आठ हज़ार पाँच सौ, फॉरेन स्टूडेंट पंद्रह हज़ार, संस्कृत सात हज़ार पाँच सौ इंडियन, इंडियन स्टूडेंट्स के लिए, फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। तो ये पूरा प्रोसीजर आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। अब मैं बैक आ जाता हूँ। अप्लाई कैसे करना है मैं बताता हूँ। अब ये होम पेज पर आ गया मैं, C F L admission two thousand twenty two and three लिखा हुआ, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आप जिस कोर्स जिस के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो, you if you are a beginner तो you can apply only certificate course, ठीक है। तो यहाँ पे आप सर्टिफिकेट पे क्लिक कर देना, सर्टिफिकेट कोर्स लिखा हुआ है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैंने आपको प्रोस्पेक्टस आपको लोगों को पढ़ के बता दिया है, ठीक है। वीडियो को अच्छे से देख लेना आप लोग फिर, ताकि आप लोग बाद में क्या नाम है सेंट Stephen College को एलिगेशन ना लगा सके। काफ़ी बच्चे कहते हैं कि हम पे टाइम टेबल नहीं था, हमें पता ही नहीं था, तो मैंने सारा टाइम बता दिया आपको, ठीक है। अप्लाई now का क्लिक आ रहा है, अप्लाई now कर देना यहाँ पे। अप्लाई now करने के बाद यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम पूछेगा, याद रखो फर्स्ट नेम आपसे पूछेगा, तो आपका जो फर्स्ट नेम है वो लिख देना, लास्ट नेम आपका जो है वो लिख देना, ठीक है। ईमेल लिख देना अपनी। यहाँ मैं रजिस्टर कर देता हूँ गाइस, देखो देखो यहाँ आएगा प्लीज़ चेक योर ईमेल, ये देखो लिखा हुआ गाइज, देखो please check your email, email verification link send your registration. अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी ईमेल ओपन करनी पड़ेगी गाइज। गाइज देखो ये जो ईमेल आई है, इस ईमेल के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो एक लिंक मिलेगा यहाँ आपको सी एफ एल का, यहाँ पे क्लिक करना, ठीक है। इस लिंक पे, इस लिंक का मतलब ये है कि आप यहाँ पे दोबारा से क्या नाम है अपनी ईमेल वेरीफाई कर रहे हो, ठीक है। तो आपकी वेरीफाई हो गया है यहाँ पे। वेरीफाई करने के बाद अब यहाँ पे आप फिल कर दो, ठीक है। मैं यहाँ फिल कर देता हूँ। अब ये देखो गाइज मैंने ईमेल से वेरीफाई कर चुका हूँ। यहाँ पे देखो दो से तीन चीज़ें आएंगी, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, एडवांस डिप्लोमा। अब आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हो, मैं कर रहा हूँ सर्टिफिकेट कोर्सेज़ के लिए। प्रोस्पेक्टस दोबारा से आप लोगों पर आएगा, प्रोस्पेक्टस आप लोग दोबारा से सही ढंग से पढ़ लेना। आप लोगों को मैंने वीडियो में ऑलरेडी बता दिया कि है क्या, ठीक है। टाइमिंग आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो टाइमिंग का, ठीक है। हाँ ये जितनी डिटेल है मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि मैंने अपना बुलेटिन पढ़ चुका हूँ, इनका ये है टर्म एंड कंडीशन में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक चीज़, यहाँ पे देखो द कट ऑफ, देखो यहाँ लिखा हुआ है सर्टिफिकेट कोर्सेज के लिए the cut off will be decided on the basis the batch of opted. अब यहाँ आप किस कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हो, मैं कर रहा हूँ मान लो Japanese के लिए, ठीक है। मैं Japanese के लिए अप्लाई कर रहा हूँ और Persian के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर आप दो लैंग्वेज के लिए अप्लाई कर रहे हो, देखो मैंने मान लो, सॉरी एक बार हट टिक कर देता हूँ, यहाँ Japanese के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो यहाँ देखो पाँच सौ रुपये मेरी फ़ीस आ गई रजिस्ट्रेशन की पेमेंट। अगर मैं यहाँ देखो Spanish भी चूज़ करता हूँ तो यहाँ देखो मेरे पे फ़ीस आ जाएगी अच्छी खासी ज़्यादा, ठीक है। मैं एग्जांपल Spanish कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी फ़ीस, रजिस्ट्रेशन फ़ीस इंक्रीज़ हो जाएगी, यानी बढ़ जाएगी, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं Spanish कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो इन्होंने सबसे पहले यही पूछा है कि आप कौन सा स्लॉट लेना चाह रहे हो, select your batch preference, not it will be not entertain later, ठीक है। अब यहाँ आपको अपना बैच चूज़ करना पड़ेगा, आप कौन से बैच में जाना चाह रहे हो, वीकेंड जा रहे हो या कौन से बैच में, ठीक है। अब गाइज़ ये देखो यहाँ पे आपको प्रेफरेंस बतानी है। यहाँ पे प्रेफरेंस का मतलब क्या है, अब ये देखो आप ढंग से देखो आपको प्रेफरेंस कौन सी देनी है। मेरी जो प्रेफरेंस है वीकेंडली है, मैं वीकेंडली पढ़ूँगा, तो यहाँ पे प्रेफरेंस नंबर वन मेरी वीकेंड है। इफ़ अगर यहाँ पे होता ही है प्रेफरेंस, अगर मान लो बैच फुल हो जाता है वीकेंड क्लास में, तो आपकी दूसरी प्रेफरेंस दे देंगे। दूसरी प्रेफरेंस है मेरी मंडे टू वेडनेसडे, या मैं इसे तीसरी प्रेफरेंस में डालना तो मैं तीसरी में डाल सकता हूँ, ठीक है। ऑलरेडी मेरी यहाँ पे तीसरी पर तीसरी में डाल देता हूँ मैं, ठीक है। अब मेरी यहाँ दूसरी प्रेफरेंस ये है, तो फर्स्ट मेरी प्रेफरेंस ये आ गई, सेकंड ये आ गई और तीसरी ऊपर वाली सबसे आ गई। तो आपको ऐसे प्रेफरेंस चूज़ करनी है, ठीक है। अब यहाँ नेक्स्ट पे आप क्लिक कर देना। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ एप्लीकेंट का नाम, डेट ऑफ बर्थ, एक्स्ट्रा ये सब पूछेगा, ठीक है। Mother name, email ID, father name, ठीक है।
आपसे ये सब पूछेगा, डेट ऑफ बर्थ आप फिल कर देना, ये आप पे चॉइस है, ठीक है। और यहाँ पे अब आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस देना पड़ेगा, ठीक है। स्ट्रीट आपकी कौन सी है, 8 है मेरी। कंट्री आप सिलेक्ट कर देना, इंडिया हो या नेपाल से इंडिया हो, ठीक है। अब यहाँ इंडिया में कहाँ से हूँ, मैं दिल्ली से ही हूँ भाई। सिटी आप दिल्ली से कहाँ हो, न्यू दिल्ली से है, मैं दिल्ली हूँ। पर पोस्टल कोड आप फिल कर देना क्या है आपका, ठीक है। पोस्टल कोड आपको नहीं पता आपको एरिया का, आप अपना पहचान पत्र या कोई भी जो होता है उसमें पता लग जाएगा। परमानेंट एड्रेस आपका क्या है, सेम मेरा यही है, तो सेम पे क्लिक कर देना, सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपके ट्वेल्थ के मार्क्स पूछेगा, यहाँ नेम ऑफ द स्कूल पूछेगा, आपके स्कूल के नाम क्या था, तो मेरा government boy G B S S, पूरा नेम फिल करना है, मैंने आधा ही फिल करा है। कब पास आउट हुए थे, तो मैं भाई 2020 बैच का पास आउट हूँ, ठीक है। डिटेल एकदम सही और करेक्ट फिल करना गाइज। यहाँ पे आपको यहाँ पे बतानी है प्लीज़ एंटर टॉप टॉप, यहाँ पे देखो योर टॉप मोस्ट 4 सब्जेक्ट, ये सबसे मैंने। यहाँ आप एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ इन्होंने सब्जेक्ट में एक इंग्लिश अपने आप ही ऐड कर रखा है, क्योंकि आपको इंग्लिश कंपलसरी है और 55% अबव होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ सब्जेक्ट 2 में मैं इको हूँ, इकोनॉमिक्स। बेस्ट 4 में दिक्कत आ रही है गाइज, मैसेज कर देना इंस्टा पे, ठीक है, सब बता दूँगा आप लोगों को। पर्सनल डिटेल हाइड करके, काफ़ी बच्चों ने सही करा था पर्सनल डिटेल हाइड करके, ठीक है। इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस में वो लगाना आ गया, पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट 4 आपका फिल करना है। अब यहाँ पे देखो सब्जेक्ट 4 मेरे पे जो था सोशियोलॉजी मान लेता हूँ मैं, सोशियोलॉजी, ठीक है। अब यहाँ आपको कितने मार्क्स मिले, यहाँ पे 100 में से 100 नंबर का पेपर होता है बेसिकली, कितने मार्क्स अचीव करें इंग्लिश में, मेरे इंग्लिश में थे भाई 92, ठीक। और इकोनॉमिक्स में मेरे भाई 77 थे, पॉलिटिकल साइंस में मेरे थे 95, ठीक। और मार्क्स आपके सब्जेक्ट 4 में सोशियोलॉजी में कितने थे, मेरे थे 92, ठीक है। अब यहाँ आपकी देखो 94 है शायद, ये 95 जो भी है, मेरा कोई एक्चुअल तो लिखना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी बेस्ट 4 परसेंटेज आ जाएगी 89.5, आपकी ये बेस्ट 4 है। अगर आपकी बेस्ट 4 ये है 89.5 तो आप अप्लाई कर देना, और मतलब अप्लाई कर रहा हूँ, जब आपकी 89.5 आती है तो जब एडमिशन की लिस्ट आती है, कट ऑफ आती है, आपकी 90% अगर वहाँ कट ऑफ जाती है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, 0.5 का भी बहुत बड़ा मैटर करता है, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और है, are you a present under graduate और post graduate student of Saint Stephen College, yes और नो। नहीं भाई, यहाँ पे इन्होंने DU का कोई मसला ही नहीं रखा, इन्होंने कहा सेंट Stephen College से हो या नहीं, यूजी और पीजी कोर्सेज में तो नहीं है भाई, ना यूजी में है ना पीजी में है, ठीक है।
नेक्स्ट कर देता हूँ मैं। नेक्स्ट में आप लोगों को डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। देखो अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है आज की, आज के टाइम की, कहीं बहुत पुरानी डालो, ठीक है। सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं, ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है, ठीक है। और यहाँ देखो लिखा हुआ था photograph should not be more than six month old, ठीक है, नहीं चाहिए फ़ोटो आपकी। Photo where candidate is seen be wearing, देखो आपकी अच्छी होनी चाहिए, कहीं रिजेक्ट ना हो जाए आपके गूगल्स वगैरह में। Photo should be in JPG size में होनी चाहिए, पीएनजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। फाइल साइज़ इमेज जो है वो दस के बी से कम होनी चाहिए। इमेज आपकी दस के बी से, ओ सॉरी, दस के बी से ज़्यादा होनी चाहिए, एक एम बी से कम होनी चाहिए, ठीक है। दस के बी से ज़्यादा, एक एम बी से कम होनी चाहिए। और ये आपको बता रखा है, फ़ोटो वगैरह का साइज़ सब बता रखा है, ठीक है। मैं नेक्स्ट, हाँ हेलो गाइज़, ये देखो फिर आप लोग जब वेरीफाई कर देते हैं, डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं, तो यहाँ पे देखो आप लोगों पे ऐसा शो होगा, बैच प्रीव्यू आपका शो होगा। The cut off will be decide on the basis batch opted, ठीक है। No change will be entertain later, ये दोबारा से चेंज नहीं होगा, ये ध्यान रखो। आपकी जो फर्स्ट प्रेफरेंस है वो वीकेंड वाली है, Spanish लैंग्वेज के लिए सैटरडे यानी जो तीन से छः क्लासेज है। प्रेफरेंस आपकी पहली होगी, दूसरी होगी, तीसरी होगी, ठीक है। अगर मतलब मान लो प्रेफरेंस का मतलब ये होता है, कोई दिक्कत आ रही है, प्रेफरेंस वन आपकी फुल हो जाती है, वीकेंड वाले बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं, तो आपको सेकंड प्रेफरेंस दे देगा सेंट Stephen College, ठीक है। डिक्लेरेशन आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो, ठीक है। जब आप डिक्लेरेशन पढ़ लो, यहाँ पे लिखा हुआ है प्लीज़ पे पाँच सौ रुपये यहाँ पे आपको पे, पे करनी पड़ेगी, bank charges apply as per standard, ठीक है। और यहाँ पे please accept term and condition पे आप क्लिक कर देना। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, आप अपना सब पूरा पढ़ लेना। ये जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है ये बढ़ जाएगी अगर आप और कोर्सेज़ के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आप कोर्स तो यार बहुत चूज़ कर सकते हो, लेकिन एडमिशन किसी एक में ही ले सकते हो। रजिस्ट्रेशन बहुत कोर्सेज़ में कर सकते हो, लेकिन जब कट ऑफ के बाद आप किसी एक ही लैंग्वेज में एडमिशन ले सकते हो, लेकिन रजिस्ट्रेशन के चार्जेस भी बढ़ जाएंगे अगर आप और लैंग्वेज के लिए अप्लाई करते हो। नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, ठीक है। यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ अपना कार्ड नंबर, ट्रांजैक्शन आईडी आपको शो हो जाएगी, ओ सॉरी रेफरेंस नंबर आपको शो हो जाएगा, अमाउंट शो हो जाएगा, कार्ड नंबर आप अगर कर रहे हो, ठीक है, कार्ड का पेमेंट और कार्ड का नाम क्या है, मास्टर कार्ड है, मेट्रो, हाँ वीज़ा है मेरा पे, ठीक है। और यहाँ मंथ वगैरह सबमिट कर देना, आपका हो जाएगा। कोई दिक्कत आ रही है तो मैसेज कर देना Instagram पे, ठीक है। मैं Instagram पे आप लोगों को इन्फॉर्म कर देता हूँ। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को कट ऑफ से रिगार्डिंग आपको भेज देता हूँ, क्योंकि हर कट ऑफ को इम्पॉसिबल होता है एक पर्टिकुलर वीडियो बनाना, ठीक है। एचआरसी की सेकंड कट ऑफ पे मैंने वीडियो नहीं बनाई है, जबकि ऑलरेडी एचआरसी की सेकंड कट ऑफ आ चुकी है, ठीक है। आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, उसे देख सकते हो। अगर नहीं मिलता तो इंस्टा पे मैसेज करना, मैं एचआरसी की सेकंड कट ऑफ आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है गाइस। तो कोई दिक्कत आ रही है रजिस्ट्रेशन को लेके, आप इंस्टा पे और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है गाइस।